इस बार हल्दी बनी फिर पीला सोना, तमिलनाडु में तीन गुना तक बढ़े भाव। दरअसल तमिलनाडु के इरोड जिले में हल्दी की खेती करने वाले किसान इस साल बम्पर कमाई कर रहे हैं। कहा जा रहा है कि जिले की मंडियों में सप्लाई प्रभावित होने के चलते हल्दी की कीमत लगभग तीन गुना तक बढ़ गई है। ऐसे में किसान पिछले साल के मुकाबले अच्छा मुनाफा कमा रहे हैं। दरअसल इरोड को तमिलनाडु का हल्दी केंद्र कहा जाता है। जिले में हल्दी का औसत उत्पादन 22 टन प्रति हेक्टेयर है। मिली जानकारी के मुताबिक पिछले साल इरोड में हल्दी काफ़ी सस्ती हो गई थी और इसका रेट गिरकर 5000 से 6000 रुपये क्विंटल तक जा पहुंचा था। ऐसे में किसानों को आर्थिक नुकसान उठाना पड़ा और वे दूसरी फसल की खेती करने लगे। इससे उत्पादन में जोरदार गिरावट आई और मांग और सप्लाई में अंतर आने के चलते कीमत पंद्रह हजार रुपये प्रति क्विंटल के पार पहुंच गई है। यही वजह है कि तमिलनाडु के किसान इस बार हल्दी बेचकर अच्छा मुनाफा कमा रहे हैं। वहीं जानकारों का कहना है कि इस सीजन की शुरुआत में ही खरीद मूल्य बढ़ गया था। फिलहाल ताजी हल्दी की कीमत सोलह हजार चार सौ रुपये प्रति क्विंटल है। वहीं एक सप्ताह पहले यही हल्दी की कीमत पंद्रह हजार रुपये थी। पुरानी हल्दी की कीमत करीब साढ़े चौदह हजार रुपये है। ऐसे में जानकारों का कहना है कि इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि ये कीमतें अच्छी हैं। उनकी माने तो इरोड में रोजाना एक से तीन करोड़ रुपए की हल्दी का कारोबार हो गया हो रहा है। ऐसे में बाजार जानकारों का कहना है कि शुरुआत से ही खरीद मूल्य हल्दी का लगभग पाँच हज़ार से छः हज़ार रुपये प्रति क्विंटल पिछले साल था। कम कीमत से परेशान होकर कई किसानों ने खेती का रकबा कम कर दिया और कई अन्य फसलों की ओर रुख करने लगे। सप्लाई खराब होने के कारण कीमतें बढ़ने लगी। दिसंबर में ये भाव तेरह हज़ार रुपये प्रति क्विंटल तक पहुंच गए। आगे जानकारों का ये भी मानना है कि इस तरह से कीमतों में बढ़ोतरी लगातार जारी रह सकती है, क्योंकि सप्लाई मांग के अनुसार नहीं हो पा रही। ऐसे में माना जा रहा है कि इस साल कीमतों में गिरावट फिलहाल नहीं आएगी। हालांकि बाजार में हल्दी अधिक आने से कुछ उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है, लेकिन बहुत ज़्यादा कोई गिरावट की संभावनाएं नहीं है। ऐसे में किसान और तमिलनाडु लघु और सूक्ष्म किसान संघ के अध्यक्ष का कहना है कि हल्दी की फसल शुरू हो चुकी है और मई तक जारी रहेगी। यह देखकर हमें अच्छा लग रहा है कि किसानों को अच्छा रिटर्न मिल रहा है। वहीं बागवानी विभाग के अधिकारियों का कहना है कि 2022-23 में इरोड जिले में चार हज़ार छह सौ चौरानवे हेक्टेयर के लगभग हल्दी की खेती की गई थी, जबकि 2023-24 में यह एरिया घटकर 3,742 पर सिमट गया। इसका कारण यह है कि खरीद मूल्य कम था, जिसके चलते किसानों ने दूसरी फसलों की ओर रुख किया और अब जब कीमतें बढ़ गई हैं तो ऐसे में उम्मीद है कि अधिक किसान फिर से हल्दी की खेती करना शुरू करेंगे। Bureau report, market times TV.